गुड मॉर्निंग बच्चों, कैसे हैं आप सभी। आज हम करेंगे Class 9th की गणित की वर्कशीट, वर्कशीट नंबर 65, जो कि आपकी डेट 9 दिसंबर की है। चलिए आज की वर्कशीट में हम पढ़ेंगे संख्या पद्धति अध्याय 1। जो आपका चैप्टर 1 है वो बेटा वर्कशीट 1 2 3 की पुनरावृत्ति है, यानी कि आ, आ, हम रिवीजन करेंगे हम, ठीक है। जिनके, जिन्होंने वर्कशीट 1 2 3 अच्छे से पढ़ी होगी, समझी होगी, वो बहुत ईजिली कर सकते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, अपरिमेय संख्याओं का दशमलव प्रसार होता है कब होता है? जब वो अंश, अंश, अ, अनवसानी और अनावर्ती होती है, ठीक है। तो आपका थर्ड इसमें आंसर आ जाएगा। दो परिमेय संख्याओं के बीच की डैश परिमेय संख्या होती है। दो परिमेय संख्याओं के बीच में कितनी परिमेय संख्या होती है? अपरिमित, ठीक है। थर्ड है ट्वेंटी टू बाई सेवन को दशमलव रूप में लिखिए। जब आप 22 को 7 से भाग करेंगे तो आपका आंसर आएगा 3.14, इसको आप डिवाइड करके देख लीजिएगा। फोर्थ है 0.111 को पी बाई क्यू फॉर्म में लिखना है, तो इसमें आपको कुछ नहीं करना है, ये बहुत ईजी है। आप पहले एक्स मान लेंगे 0.111 को, फिर आप 10 से गुणा करेंगे दोनों साइड में, तो ये हो जाएगा दस एक्स बराबर ये हो जाएगा आपका 1.11, ठीक है। ये इक्वेशन फर्स्ट हो जाएगी, ये सेकंड हो जाएगी। आप करेंगे सेकंड में से 1 को माइनस करेंगे तो ये होगा आपका ten x minus x is equal to one point one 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 minus zero point one one one, ये होगा nine x is equal to one. फिर आएगा आपका एक्स की वैल्यू वन अपॉन में नाइन, ठीक है। तो आपका आंसर आ जाएगा वन अपॉन में नाइन। अब ऐसे ही बिल्कुल जैसे अभी फोर्थ क्वेश्चन किया, बिल्कुल ये भी ऐसे ही है। एक्स को हम मान लेंगे 0.32 बार, इसका बार का मतलब क्या है कि ये जो नंबर है ये बार बार आ रहा है 2 2, ठीक है। ये आपकी फर्स्ट इक्वेशन हो गई। 10 से गुणा करेंगे तो ten x is equal to three point two two two, ये आपकी सेकेंड इक्वेशन हो गई। सेकेंड माइनस फर्स्ट आप करके देखिएगा तो ten x minus x is equal to, ये आपका जब इधर की साइड से माइनस करेंगे three point two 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 minus zero point three two two, तो ये बेटा आपका आंसर आएगा nine x is equal to two point nine. X की वैल्यू आएगी टू पॉइंट नाइन अपॉन में नाइन, इसको डेसिमल को हटाएंगे तो ट्वेंटी नाइन अपॉन में नाइन्टी आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। फिर है आपका सिक्स क्वेश्चन, आपको बताना है कौन सी परिमेय संख्या है कौन सी अपरिमेय संख्या है, ठीक है। तो फर्स्ट जो है आपका है, आपको देखना पड़ेगा। चलिए मैं आपको बता ही देती हूँ कि परिमेय संख्या आपकी कौन सी होंगी और अपरिमेय कौन सी होंगी। फर्स्ट देखिए, फर्स्ट आपका लिखा हुआ है 29 पॉइंट। अब ये देखिए ये कहीं पे भी ना स्टॉप नहीं हो रहा, रुक ही नहीं रहा है, चलता जा रहा है, है ना। तो ये आपकी अपरिमेय संख्या हो जाएगी। रूट वाली संख्या हमेशा अपरिमेय होती है, अपरिमेय, ठीक है। अपरिमेय मैं पहले रूट वाली लिख देती हूँ, ये भी अपरिमेय और ये भी आपकी अपरिमेय, ठीक है, क्योंकि पॉइंट में। अब यहाँ देखिए 88 ये परिमेय संख्या, ये तो क्लियर ही है आपको। इसके बाद है आपका 98.3, ये भी बेटा आपका परिमेय संख्या है क्योंकि दशमलव के बाद ये खत्म हो गया है, दशमलव के बाद रिपीट नहीं हो रहा है। इसके बाद देखिए आपका है 25। अब इसमें देखिए ये जो है आपका यहाँ पे इसको हम क्या लिखेंगे, ट्वेंटी फाइव, इसको हम लिखेंगे अपरिमेय, ठीक है। ये आपकी अपरिमेय संख्या है क्योंकि ये रिपीट होती है, ये कॉमा लगा रखा है लेकिन इन्होंने ये खत्म हो गई, ठीक है, अपरिमेय बिल्कुल ऐसे। इसके बाद में ये वाली जो है ये देखिए ये रिपीट हो रही है, four five six seven two four five six seven two, तो इसको हम क्या लिखेंगे, परिमेय संख्या। जो नंबर आपका रिपीट होता जाता है ना वो परिमेय संख्या, ठीक है। आप इसमें देखिए ये बेटा अपरिमेय संख्या, इसमें कुछ भी रिपीट नहीं हो रहा, अलग अलग हो रहा है। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन देखते हैं। सेवन में भी वही है, जीरो पॉइंट जीरो सिक्स को पी बाई क्यू फॉर्म में लिखिए। अभी हमने ऊपर फोर्थ और फिफ्थ क्वेश्चन किया, बिल्कुल ऐसे ही करना है आपको। एक्स की वैल्यू आपको लेनी है जीरो पॉइंट सिक्स बार, जिसको हम लिख सकते हैं जीरो पॉइंट सिक्स सिक्स, ये आपकी फर्स्ट इक्वेशन हो जाएगी, ठीक है। फिर टेन से मल्टीप्लाई करेंगे, ten x is equal to इधर आ जाएगा आपका सिक्स पॉइंट सिक्स सिक्स, ठीक है। अब आप इसको माइनस कर दीजिए, ये सेकेंड इक्वेशन हो गई, सेकेंड माइनस फर्स्ट, तो ये हो जाएगा आपका ten x minus x is equal to six point six six minus zero point six six, ये हो जाएगा आपका nine x is equal to six. यहाँ से एक्स की वैल्यू सिक्स अपॉन में नाइन हो जाएगी, ठीक है। तो ये कट जाएगा, तो ये हो जाएगा टू टू जा सिक्स, टू थ्री जा सिक्स, थ्री जा नाइन, तो टू बाई थ्री आपका आंसर आ जाएगा। फिर है बी क्वेश्चन कि आपको दो ऐसी परि अपरिमेय संख्याओं का गुणा करना है कि आपको गुणा करके परिमेय मिल जाए। तो मैं रूट टू और रूट एट को जब मैं बड़ा गुणा करती हूँ तो आपका आएगा रूट सिक्सटीन। रूट सिक्सटीन किसका स्क्वायर होता है, चार का। इसका मतलब ये दोनों तो परिमेय संख्या थी, परि अपरिमेय थी, और ये हमें परिमेय मिल गई, ठीक है। फिर हमें दो अपरिमेय संख्या लेनी है जिन्हें गुणा करके अपरिमेय ही मिले। तो मैं रूट थ्री और रूट टू को फोर को मल्टीप्लाई करती हूँ, या रूट टू को भी कर सकते हैं, तो ये कितना आ जाएगा रूट सिक्स, तो ये अपरिमेय संख्या मिल गई, ठीक है। मैंने रूट फोर भी ले सकते हैं, कुछ भी ले सकते हैं। चलिए सी क्वेश्चन है, वन बाय रूट एट का हर का परिमेयकरण करना है, यानी कि जो हर में लिखा है उसको गुणा करना है ऊपर नीचे। तो रूट एट से रूट एट से गुणा करेंगे तो ये आपका आएगा रूट एट और नीचे आएगा आठ, ठीक है। रूट एट को हम लिख सकते हैं टू रूट थ्री और नीचे हो गया एट, टू से कट जाएगा फोर, तो आपका आंसर आ जाएगा रूट थ्री बाय फोर, ठीक है। मैंने आंसर्स यहाँ बता दिए हैं, पर फिर भी मैंने आंसर लिखे हुए हैं तो मैं आपको दिखा देती हूँ। आंसर लिखे हुए हैं, आप यहाँ से लिख लीजिएगा। ये देखिए मैंने सारा सॉल्व किया हुआ है, ये सिक्स नहीं किया हुआ है क्योंकि सिक्स में मैंने वहीं बता दिया है आपको, ठीक है। सिक्स में कुछ था ही नहीं सॉल्व करने वाला। यहाँ पे आप रूट फोर की जगह रूट टू भी ले सकते हैं, तो रूट सिक्स आ जाएगा। तो यहाँ आपकी वर्कशीट कंप्लीट होती है। आई होप आपको अच्छे से समझ में आई हो। तो प्लीज़ चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें। Thank you.